दोस्तों, चुकंदर की खेती के बारे में ये वीडियो है, तो वीडियो में आप अंत तक बने रहें। तो जैसे कि आप जानते हैं कि चुकंदर के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। तो चुकंदर जो है हमारी स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और उसके बाद जो होता है ये पाचन क्रिया को भी दुरुस्त करता है और चुकंदर से जो है खून की कमी दूर होती है। तो इसकी खेती के बारे में जो है कब इसकी बीज बुआई करनी चाहिए और इसको कितना पानी देना चाहिए और कितनी दूरी पर और किस तरह से इसकी क्या जो है खेत तैयार करनी चाहिए, तो इस वीडियो में जो है यही मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो में आखिर तक बने रहें और वीडियो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि इसी तरह की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे और इसकी इसी तरह गार्डनिंग की जुड़ी वीडियो मैं लाता रहता हूँ। तो ये देखिए, तो ये हमने करीब ये अस्सी नब्बे दिन का समय लगा इस चुकंदर में। तो ये नवंबर दिसंबर में जो है इसकी बुआई की थी। तो ये बीज जो है ये ऑनलाइन परचेस किया था, तो ऑनलाइन बीज जो है अच्छी क्वालिटी के मिल जाते हैं। तो आप चाहें तो इसे नर्सरी से भी पौधे मिल जाते हैं, तो नर्सरी से भी पौधे लेके लगा सकते हैं। आप चाहें इसमें गमले में भी लगा सकते हैं और क्यारी में भी लगा सकते हैं। तो इसके लिए जो है अगर आप क्यारी में लगाना चाहते हैं तो क्यारी को पहले अच्छे से जो है उसकी खुदाई कर लें और उसके बाद जो है तो उसमें गोबर की जो है कंपोस्ट खाद उसमें अच्छे से मिला करके और उसमें जो है मेड़ टाइप की बना दें, जैसे कि आलू में बनती है। तो उसके ऊपर जो है इसके बीज जो है एक दो इंच जो है नीचे मिट्टी में दबा दें और उसके बाद जो है इसमें हल्की सी जो है पानी इसमें छिड़काव कर दें, जिससे कि इसमें नमी बनी रहे और ये जो है हमारे बीज जो है जम जाएं। तो उसके बाद करीब दस पंद्रह दिन में जो है इसके पौधे उग जाते हैं। तो उस ये देखिए तो कितने बड़े साइज़ का है, कम से कम ये तीन सौ चार सौ ग्राम का एक ही चुकंदर है। तो इसके लिए जो है तो क्यारी अगर आप गमले में लगाना चाहते हैं तो गमला इसके लिए आठ दस इंच के गमले में दो या तीन ही पौधे लगाएं, क्योंकि इसके जो है इसकी दूरी जो है कम से कम तीन चार सेंटीमीटर ज़रूर होनी चाहिए। तो इससे क्या है कि ये बड़े साइज़ के चुकंदर हो निकलते हैं। अगर आप घना लगाएंगे नज़दीक नज़दीक में तो उसके जो है इसके चुकंदर जो है छोटे ही रह जाएंगे, तो इसको जो है स्पेस नहीं मिल पाता है, तो जिसकी वजह से ये छोटे रह जाते हैं। और अगर आप तीन चार सेंटीमीटर दूरी पर लगाएंगे तो ये जो है पूरे जो है फैल जाएंगे और बड़े अच्छे साइज़ के जो हमारे चुकंदर निकलेंगे। तो ये देखिए, तो इसमें जो है पूरे चुकंदर ही लगा रखे थे।
और इसको पानी की बात करें तो इसमें पानी जो है बहुत ज़्यादा भी नहीं चाहिए और इसमें नमी बनी रहे, इतना पानी इसमें ज़रूर होना चाहिए कि हल्की नमी बनी रहे और इसमें ज़्यादा ओवर वाटरिंग नहीं करनी। ओवर वाटरिंग से ये जो है इसकी जो चुकंदर जो है ख़राब होने लग जाते हैं। तो ये जो है सर्दियों की फ़सल है, तो ये वैसे तो कभी भी लगा सकते हैं, लेकिन सर्दियों में जो है ये बहुत ही अच्छे से चलती है। तो ये जो है सर्दियों की ही वैसे फ़सल है, तो इसका कम से कम 20 डिग्री जो है इसका तापमान जहाँ पर हो वहाँ पर ये बहुत ही अच्छे से चुकंदर होती है। तो ये देखिए, तो ये बहुत ही हेल्दी पौधे हैं। ये देखिए, ये तो ये हार्वेस्टिंग के लिए हमारे तैयार हो गए हैं। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से जो है लगा सकते हैं और इसकी खेती कर सकते हैं। देखिए, चुकंदर को आप किसी बंजर ज़मीन में भी लगा सकते हैं, तो ये जो बंजर ज़मीन को भी उपजाऊ बना देता है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बगल में जो बेल आइकन है उसको भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे कि इसी तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।